तेस्टी यामी अस्सलामुलाइकाम कैसे हैं आप सब दिस इस सुमेरा यूर वाचिंग कुकनॉलजी आज मैं बनाऊंगी दाल चना फ्राई धाबा स्टाइल इस रेस्पी से इतनी कोई मज़ेदार और टेस्टी दाल चना बनेगी के टेस्ट में गोश को भी पीछे छोड़ देगी और जिन लोगों को दालें पसद नहीं आती अगर वो एक बार टेस्ट कर लें तो वो जरूर खाना शुरू कर देंगे अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो जल्डी से सबस्क्राइब कर लें और नोटिफकेशन के लिए बेल आइकोन भी ज़रूर प्रैस कर लें चलें तो फिर स्टार्ट करते हैं आदा कप आइल एड़ किया अगर आपको ज्यादा आइल पसंद है तो आप ज्यादा एड़ कर सकते हैं दो बड़ी साइज के प्याज शाप करके अड़ किये इनको अम है फ्राय करओंगी इन प्याजों के साथ थोड़े खड़े मसालय जाएंगे दो तेजपत्ते थोड़ी सी दारचीनी और कुछ लाग इनको भी अच्छे तडीके से फ्राइ कर लेंगे साथ ही प्याजों को बहुत जादा ब्राउनी करना दो चाय की चमच लेसन अद्रक उटी हुई आड की दो मिनट के लिए मजीद कुक करूंगी जब तक लेसन अद्रक की बहुत अच्छी जी खुश्बू आने लग जाए अब इसमें अड़ किये दो चमच एक चाय की चमच धनिया पाउडर आदी चाय की चमच गरम मसाला चार पांच मिनट भून के अच्छा सा मसाला रैडी करना है जरूरत पढ़ने पे थोड़ा थोड़ा पानी आड़ कर सकते हैं भूनते हुए साथ साथ चमाटरों को चमच से मैश करते जाना है अब इस अच्छे तरीके से मिक्स करूंगी फ्लेम हाई रहेगा दाल चना फ्राई हमेशा हाई फ्लेम पे कूख होती है दाल एड़ करके तीन से चार मिनट मजीद कूख करना है लास्ट में आदी चाय की चमच गरम मसाला एड़ करूंगी और एक चाय का चमच चाली मिरच अच्छे तरीके से मिक्स करूंगी और मजीद दो से तीन मिनट के लिए कुख करूंगी ताके जो एक्स्रा पानी है वो ड्राई हो जाए आपसे रिक्वेस्ट है अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक कीजेगा और कमेंट करके अपना फीडबैक भी जरूर दीजेगा लेन जी डाल चना फ्राई रेड़ी हो चुकी है अब मैं इसको गार्निश करूंगी धनिये से और सब्बज मिरच से उमीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी जरूर ट्राई कीजेगा इन्शाला आपको बहुत पसंद आईगी आप एक बार बनाएंगे तो घर वाले फरमाईश करकर के बार बार बनाएंगे आप से मिलते हैं नेक्स वीडियो में अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिए अल्ला हाफिज